क्या नक्सलियों का सूपड़ा साफ होने वाला है? क्या दिल्ली में कल होने वाली बैठक में नक्सलियों के खिलाफ कुछ और बड़े प्लान बनेंगे? क्या जल्द ही छत्तीसगढ़ नक्सल मुक्त हो जाएगा? नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News18 के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में। मैं हूं रीनू यादव। शुक्रवार यानी कि कल एंटी नक्सल ऑपरेशन के दौरान सर्चिंग पर निकले जवानों की नक्सलियों के साथ मुठभेड़ हुई और इस दौरान 31 नक्सली मारे गए हैं, 31 शव बरामद किए गए हैं, जिनमें कुछ इनामी नक्सलियों के नाम भी बताए जा रहे हैं और इन सभी शवों को लेकर सेना वापस लौटी है। लेकिन अभी भी लगातार वहां पर सर्चिंग की जा रही है। सुबह से ही लगातार नक्सल मोर्चे पर जवान तैनात हैं। बैकअप प्लान के लिए भी जवान भेजे गए हैं। बस्तर आईजी पी सुंदरराज ने बताया है कि ये जो प्रहार था ये इस साल का सबसे बड़ा प्रहार माना जा रहा है। दरअसल सर्चिंग के लिए जवान पहुंचे थे और इसी दौरान नक्सलियों के साथ मुठभेड़ हुई और इस एनकाउंटर के बाद अब केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह कल यानी कि 7 अक्टूबर को प्रमुख बैठक करने वाले हैं और इसमें नक्सल प्रभावित जितने भी राज्य हैं उसमें सुरक्षा और विकास की समीक्षा की बैठक करेंगे। हो सकता है कि इस दौरान कुछ और बड़े प्लान बने नक्सलियों के खात्मे के लिए। आपको याद होगा कि जब केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह छत्तीसगढ़ के दौरे पर आए थे, उस दौरान उन्होंने स्पष्ट कर दिया था कि छत्तीसगढ़ को नक्सल मुक्त बनाना है और इस ओर बहुत तेजी से काम भी किया गया था, क्योंकि नक्सलियों का खात्मा एक बहुत जरूरी है। अब आज भी छत्तीसगढ़ के कई ग्रामीण इलाके ऐसे हैं जहां पर नक्सलियों का दबदबा है। यहां तक कि ना जाने कितने लोगों की जान सिर्फ इसलिए चली जाती है, सिर्फ इसलिए नक्सली हत्या कर देते हैं क्योंकि उनको शक होता है कि पुलिस की मुखबिरी करते हैं। और ये ग्रामीण क्षेत्रों में जो लोग रहते हैं, जो कि इनको अगर राशन पानी नहीं देते तो उनके ऊपर भी कभी भी हमला कर देते हैं और इस तरीके से काफ़ी प्रताड़ित हो जाते हैं ग्रामीण क्षेत्र के लोग। और यही कारण है कि इन्हें आज़ादी से जीने का माहौल मिल पाए, इनके बच्चों को शिक्षा मिल पाए, विकास मिल पाए, रोड बन पाए, पानी मिल पाए, शुद्ध पानी मिल पाए, लोग आसानी से अपने सारे कामकाज कर सकें, स्वास्थ्य सेवाएं बेहतर हो सकें। इसके चलते ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है कि नक्सली समस्या को जड़ से खत्म किया जाए ताकि वहां के लोग एक आम जीवन जी सके, ना कि डर के साए में बच्चे वहां पर जिए। अब आपको बता दें कि लगातार ये जो मुठभेड़ हुई है वो दंतेवाड़ा नारायणपुर जिले के बॉर्डर पर हुई है और इस दौरान नेंदुर और थुथुली गांव में ये मुठभेड़ हुई थी, जिसमें अचानक से नक्सलियों ने हमला कर दिया, जवानों ने मोर्चा संभाला और एक के बाद एक लगातार 2 घंटे तक फायरिंग होती रही और जब सर्चिंग की गई तो 31 नक्सलियों के शव बरामद किए गए हैं। 28 के तुरंत बरामद किए गए थे, बाद में 3 शव और बरामद किए गए हैं और ये माना जा रहा है कि 2024 की ये सबसे बड़ी मुठभेड़ रही है और उसमें बहुत बड़ी सफलता जवानों को मिली है।
आपको ये भी बता दें कि फायरिंग हुई, शव बरामद किए गए और उसके बाद जब सर्चिंग किया गया तो बहुत बड़ी मात्रा में हथियार भी यहां से बरामद हुए हैं। ए के फोर्टी सेवन, एस एल आर जैसे हथियार यहां से बरामद किए गए हैं। सबसे बड़ा सवाल ये कि जो आधुनिक हथियार हैं वो नक्सलियों के पास कैसे पहुंचे हैं। हालांकि ये सवाल काफी लंबे समय से हैं, क्योंकि इनको जो लोग भी संरक्षण देते हैं, जो लोग भी सपोर्ट करते हैं, बहुत ही अत्याधुनिक तरीके से इनके पास हथियार मिल जाते हैं, सामान मिल जाते हैं और भी जो हथियार जिनका इनके पास होना भी मुश्किल होना चाहिए वो भी हथियार इनके पास से मिलते हैं। यहाँ तक कि बुलेट प्रूफ जैकेट्स वगैरह भी इनके पास होती हैं। आईजी सुंदरराज ने इसे अब तक का सबसे बड़ा नक्सल ऑपरेशन बताया। तो वहीं देर रात मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने बैठक भी बुलाई थी, हाई लेवल मीटिंग ली थी और उन्होंने कहा कि नक्सलवाद के खात्मे के लिए हमारी लड़ाई जो शुरू हुई है वो अंजाम तक पहुंचकर ही दम लेगी। यानी कि नक्सलियों के खात्मे के लिए छह महीने पहले कांकेर में जो प्लान तैयार किया गया था उसमें उनतीस नक्सली मारे गए थे और अब इकतीस नक्सलियों के मारे जाने की खबर है और इस साल अब तक कुल एक सौ अट्ठासी माओवादियों को ढेर किया जा चुका है। करीब 10 लाख की एक इनामी महिला नक्सली थी नीति, जिसे इस मुठभेड़ में मार दिया गया है और एक 15 लाख का इनामी नक्सली था जो कमांडर कहलाता था एक ग्रुप का, जिसमें D K S J Z C cadre का नक्सली था जो कि 15 लाख जिसके ऊपर इनाम घोषित था, इसे भी मार दिया गया है। और इस साल अब एक सौ अट्ठासी नक्सलियों को मार दिया गया। अलग अलग क्षेत्रों में मुठभेड़ हुई थी और सात जिले शामिल हैं दंतेवाड़ा, नारायणपुर के आसपास के क्षेत्र में, जहां पर दो दलों का बहुत ज्यादा प्रभाव रहता है। अब आपको बता दें कि इस साल जो मुठभेड़ शुरू हुई थी जनवरी से लेकर अभी तक में कुल मुठभेड़ में एक सौ अट्ठासी नक्सलियों को मार गिराया गया है। तीन महीने पहले भी एक मुठभेड़ हुई थी जिसमें महिला नक्सली को ढेर किया गया था। आप ये देखिए कि लोन वर्राटू अभियान भी सरकार एक चला रही है और इस लोन वर्राटू अभियान के अंतर्गत जिस तरीके से एक बहुत बड़ी तादाद में नक्सलियों ने आत्मसमर्पण किया है, सरेंडर किया है और सरकार की योजनाओं से जुड़ने का, मुख्यधारा से जुड़ने का फैसला लिया है, उसके बाद से इनसे भी मदद ली जाती है कि आखिरकार किस किस जगह पर ये नक्सली अपनी आमद बनाए हुए हैं, किस तरीके से ये डर फैलाए हुए हैं। सबसे पहले तो नक्सलियों के पास कहाँ से पैसा पहुंचता है, कहाँ से राशि जाती है, कहाँ से इनके पास सामान पहुंचता है, उस कड़ी का पता लगाना बहुत ज़रूरी है। और वहां से जब तक इनके पास रुपए, जब तक इनके पास हथियार पहुंचेंगे तब तक ये ताकतवर रहेंगे और जैसे इनके पास सामान पहुंचना बंद हो जाएगा इनकी ताकत कम हो जाएगी। और यही कोशिश है सरकार की भी कि सबसे पहले तो इनके पास जो संसाधन पहुंच रहे हैं उनको रोकना है, जिससे नक्सलियों की कमर टूटेगी और नक्सली या तो आत्मसमर्पण करेंगे या तो मुठभेड़ में इसी तरीके से मारे जाएंगे।
हालांकि बहुत बड़ी सफलता है और आपको ये भी बता दें कि जो जो क्षेत्र नक्सल मुक्त हुए हैं वहां के विकास देखते ही बनता है। वहां के बच्चे जो स्कूल जाने लगे हैं, शिक्षा का जो क्षेत्र है वो उनके लिए अब खुल चुका है, विकास के रास्ते खुल चुके हैं और बहुत राहत भरी सांस लोग लेते हैं। और ठीक इसी तरीके से narayanpur, दंतेवाड़ा, सुकमा और आसपास का तमाम जो नक्सली एरिया है उसे नक्सल मुक्त बनाने का प्रण मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने लिया है। हालांकि आपके इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है? जिस तरीके से सरकार प्लान बना रही है कि या तो आप खुद समर्पण करें, सरकार की मुख्यधारा से जुड़ जाएं, या तो फिर आप मुठभेड़ में मारे जाने के लिए तैयार रहिए। जवान पूरी तरीके से तैनात कर दिए गए हैं और अभी भी बैकअप प्लान भेजा जा रहा है ताकि लगातार सर्चिंग हो और नक्सलियों का जल्द से जल्द खात्मा हो सके। जो भी आप इस पूरे मामले को लेकर महसूस करते हैं जरूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में और बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए नेटवर्क की टीम के साथ। नमस्कार।